यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ नारियों की पूजा होती है वहाँ देवताओं का निवास होता है। प्रिय मित्रों, उत्तराखंड में पहली बार कुछ दिन पहले अखबार में एक खबर पढ़कर मुझे अत्यंत प्रसन्नता हुई कि एक दंपति यानी कि माता-पिता ने अपनी बेटी का जो प्रथम बार पीरियड जिसको आए थे, यानी कि मासिक धर्म बेटी को हुआ था, रजस्वला बनी थी उनकी बेटी, उस दिन को उन्होंने उत्सव के रूप में मनाया। उत्सव पूरे रिश्तेदार नातेदार सब उस उत्सव में उन्होंने भाग लिया और बेटी को अलग-अलग तरीके से उपहार दिए। बहुत अच्छा लगा कि इन विषयों पर जिन पर कभी कोई बात करना ही नहीं चाहता कि बेटी को मासिक धर्म हो गया है, रजस्वला बन गई है या पीरियड्स उसके आने लग गए हैं, तो खुसर पुसर बातें ही होती हैं। मुझे अपने 38 साल फौज की नौकरी के दौरान बहुत सारे लोगों से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और दक्षिण भारत की, स्पेशली दक्षिण भारत में आंध्रा, कर्नाटका और तमिलनाडु, केरल, आसाम, यहाँ के लोग जब उनकी बेटी या उनकी घर में जो पुत्री होती है, प्रथम बार जब रजस्वला बनती है तो वहाँ बहुत बड़ा समारोह होता है और लड़की का चाचा और लड़की का मामा वो उस समारोह के मुख्य कार्यकर्ता होते हैं। सभी परिवारजन मिल करके लड़की को उपहार देते हैं। शादी के जैसे माहौल बनता है और उस दिन से लड़की को साड़ी पहनने का भी अधिकार होता है।
आप देखिए कि ये सारी दुनिया, समस्त ब्रह्मांड में बेटी यानी कि स्त्री का कितना बड़ा योगदान है। ये धरती माँ है, इसकी हर समय पूजा अर्चना होनी चाहिए हर घर में। तो स्पेशली मैं केरल, तमिलनाडु और आंध्रा की बात कर रहा हूँ। वहाँ पर बेटी को उस दिन आ, हल्दी, चंदन इत्यादि से नहलाकर और उसको सुंदर वस्त्र पहनाए जाते हैं। भले उसको दो चार दिन अलग भी रखा जाता है, लेकिन उसके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखा जाता है। तो अब तो 28 मई को ये दिवस मनाया जाता है कि महिलाओं का आ, मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। और आ, हर स्कूल, कॉलेज, ग्राम पंचायत और भी बहुत सारे आ, इसमें संस्थाएँ जुड़ी हुई हैं जो कि बेटियों का इस तरह से ध्यान रखते हैं। तो मेरा उत्तराखंड के हर देवपुत्र और देवपुत्रियों से निवेदन है कि इस दिन को, जिस दिन प्रथम बार आपकी पुत्री रजस रजस्वला बनी है, मासिक धर्म जब उसके प्रारंभ हुए हैं, उस दिन को आप भी उत्सव के तरह से मनाएं, धूमधाम से मनाएं और जो भी लोग उसमें सम्मिलित हों वो बेटी को सुंदर सुंदर ग्रंथ पढ़ने को दें, दान दें, बहुत सारे जो है गिफ्ट दें और उसका मनोबल ऊंचा रखने के लिए हर समय प्रेरित करें, स्वच्छता के उसको पाठ पढ़ाएं। तो आज करें आप इस पर भी विचार और ध्यान रखें कि यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ जहाँ इस तरह बेटियों का सम्मान होगा वहाँ देवता आएंगे। धन्यवाद। करें आप इस पर विचार। नमस्कार। जय हिंद, जय उत्तराखंड और जय अखंड भारतवर्ष।